Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. आज हम बात करेंगे जेरेनियम के बारे में, जो कि वैसे तो एक विंटर फ्लावरिंग प्लांट है, लेकिन अगर आप इसको सेव कर लें तो ये आपको गर्मियों में भी फूल देगा। लास्ट ईयर भी ये प्लांट हमने शेयर किया था आपसे एक वीडियो में। तो अभी हमारे यहाँ हाईएस्ट टेम्परेचर जो चल रहा है वो 36 37 डिग्री चल रहा है, दिन का जो टेम्परेचर है। तो अभी भी ये हमारे यहाँ फ्लावरिंग कर रहा है। और अभी हमने जो पहली वाली वीडियो दिखाई वो थी मार्च की। मार्च के बाद इसने थोड़ा रेस्ट किया और फिर से नए फूलों की जो स्पाइक है वो इसने बनाकर हमें अप्रैल में दे दी है। तो इस समय कुछ इस तरह से इसमें फ्लावरिंग हो रही है। इस प्लांट के साथ एक बात का आपको ध्यान रखना चाहिए कि एक जगह से दूसरी जगह बार-बार शिफ्ट ना करें, क्योंकि इसके जो फ्लावर्स होते हैं अगर प्लांट एक जगह रखा रहता है तो वो लगातार काफ़ी टाइम तक बने रहते हैं। और अगर आपने पॉट को इधर से उधर किया, जैसे कि अभी आप देखिए तो ये कुछ पेटल्स इसकी झड़ गई, तो ये थोड़ा इस तरह से होता है कि जब फूल पुराना हो जाएगा तो इसकी पेटल्स झड़ जाएंगी। तो कोशिश कीजिए कि एक ही जगह पॉट रखा रहे तो वो फूल जो हैं वो बने रहते हैं। अब ये पिंक कलर में है हमारे पास और इसमें सीड्स भी बनते हैं। हर प्लांट में नहीं बन पाते, जैसे कि अभी हमने ये पॉट ऐसा का ऐसा नर्सरी से लिया था तो इसको ऐसा का ऐसा रखा, तो इनमें थोड़ा न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है, क्योंकि जो मिट्टी नर्सरी में तैयार की जाती है वो ज़्यादा अच्छी नहीं होती है। अगर हम स्पेशल पॉटिंग मिक्स बनाकर इसको शुरू से लगाएं तब जाकर ये अच्छे सीड्स भी बनाता है, मैच्योर सीड बनाकर देता है। लेकिन अभी आप देखिए कि नई नई इसमें स्पाइक्स आती जा रही हैं, जो फ्लावर स्पाइक्स हैं, और ये जो पुरानी है इनको हम कट कर देंगे और प्लांट से अलग कर देंगे। पुरानी पत्तियों को भी पौधे से हटाते रहें, क्योंकि प्लांट तभी फ्रेश फील करेगा जब आप उसकी केयर करेंगे। और केयर कुछ इस तरह से कि पुरानी पत्तियाँ, पुरानी फूलों की टहनियाँ, पुरानी फ्लावर स्पाइक मतलब उनको आप हटाते रहें। मिट्टी की गुड़ाई करें जिससे एक्स्ट्रा उसमें नमी ना हो पाए, ओवर मॉइस्चर ना हो पाए, तो प्लांट और भी अच्छा चलता है। क्योंकि जेरेनियम जो है इसकी अगर आप टहनियाँ देखेंगे, पत्तियाँ देखेंगे तो इसमें वाटर कंटेंट होता है सकलेंट के जैसा ही, लेकिन सकलेंट नहीं है, ये एक विंटर फ्लावरिंग प्लांट है, लेकिन इसकी टहनियों में थोड़ा पानी की मात्रा होती है, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा नमी इसको पसंद नहीं होती। लेकिन सर्दियों के फूलों में मुझे ये इसीलिए भी पसंद है क्योंकि ये गर्मियों तक सर्वाइव कर जाता है, और गर्मियों में अगर आप बचा लेते हैं तो रेनी सीज़न में बचाना तो और भी ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि हर विंटर फ्लावरिंग प्लांट गर्मियों में तो सर्वाइव कर जाएगा, लेकिन उसको रेनी सीज़न में बचाना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि ओवर मॉइस्चर होता है रेनी सीज़न में मिट्टी में, गमले में। दूसरी बात, ह्यूमिडिटी होती है, मौसम में एक नमी होती है जिसकी वजह से पौधों में बहुत ज़्यादा परेशानी आती है। इसमें मिली बग्स का अटैक होता है और उसी वजह से पौधा जो है धीरे धीरे गल जाता है। मिली बग्स की वजह से बेकार हो जाता है, उसमें न्यू ग्रोथ नहीं होती है और ओवर मॉइस्चर और ह्यूमिडिटी की वजह से वो गलने लगता है।
लेकिन कुछ ऐसे विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स हैं जिनको सेव किया जा सकता है, बस कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। एक तो उसको ऐसी जगह रखें जहाँ पर उसको फ्रेश एयर मिलती रहे, ह्यूमिडिटी ना हो ज़्यादा, जैसे कहीं बंद जगह आपको नहीं रखना है तो फ्रेश एयर मिलना ज़रूरी है। बहुत तेज़ धूप में ना रखें क्योंकि विंटर फ्लावरिंग प्लांट है, इसीलिए ओवर हीट प्लांट्स को पसंद नहीं होती है। सेमी शेड में आप रख सकते हैं, हल्की हल्की प्लांट पर मिस्टिंग कर सकते हैं, हल्का हल्का वाटर स्प्रे कर सकते हैं, मिट्टी की गुड़ाई करते रहेंगे तो ओवर मॉइस्चर सॉइल में नहीं होगा। तो इस तरह से ये आप प्लांट आपको अभी भी फ्लावर्स दे सकता है। कुछ विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स जो होते हैं जैसे पेंजी है, पॉपी है, इन जैसे जो सेंसिटिव प्लांट्स होते हैं, थोड़ा देखने में भी हल्के से जो पौधे होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं सीज़न से पहले। लेकिन जो इस तरह के जो प्लांट्स होते हैं, जो हेल्दी एक बड़े पौधे होते हैं, वो सर्वाइव कर सकते हैं अगर आप इसको ठीक से रखें। बस एक बार रेनी सीज़न बीत जाए तो जब मौसम शुरू होगा, सर्दियों का मौसम आएगा, फिर से इसमें न्यू ग्रोथ हो जाती है और फिर से ये आपको फ्लावर्स दे सकते हैं। तो जेरेनियम की कोई स्पेशल वीडियो नहीं थी, इसीलिए आपको कुछ समझाना था, दिखाना था, इसीलिए ये आपको बताया। और फ्लावर स्पाइक भी अगर आप देखेंगे तो ऐसा नहीं है कि एक दो ही फूल हैं या तीन चार ही फूल हैं। 36 37 डिग्री टेम्परेचर चल रहा है और जो इसका फूलों का गुच्छा है वो लगातार बना हुआ है और कलियां भी ढेर सारी हैं। ऊपर ऊपर के जो फूल हैं वो पहले खिल रहे हैं और नीचे नीचे इसमें नई नई कलियां बनती जा रही हैं। अगर आपको प्लांट को लंबे समय तक फ्लावरिंग करवाना है तो उसके लिए पुराने फूलों को आप हटाते रहें, वो फ्लावर स्पाइक आप कट कर दें। वहीं से थोड़े दिन में जैसे कि आप अगर खाद मिला देते हैं मिट्टी में तो प्लांट दोबारा से नई कली बना कर देता है। तो ये था हमारा जेरेनियम का प्लांट जो कि सर्दियों से हमारे पास है और हमें अच्छी फ्लावरिंग दे रहा है। बहुत ज़्यादा देखभाल नहीं करनी होती, कुछ बातों का ध्यान रखना होता है, अच्छी फ्लावरिंग मिलती है। तो अगर आपकी कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछिएगा। Thank you.